नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं प्रदेश का number one channel Zee Madhya Pradesh Chhattisgarh. वक्त हो गया है Dindahade का और मैं हूं आपके साथ मनु तेवतिया। खरगोन से खबर है जहां सोयाबीन की फसल बर्बाद, किसानों ने खेतों में फसल को जला दिया है। भारी बारिश से फसल को नुकसान हुआ है। कसरावद, सनावद, बढ़वा इलाकों के किसानों ने फसल को जला दिया है। फसल उपज से ज्यादा कटाई महंगा होने से खेत में ही इस फसल को जला दिया गया है, जिसकी तस्वीरें आप इस वक्त टीवी स्क्रीन पर देख रहे हैं। क्योंकि सोयाबीन की फसल को यहां खेत से मंडी तक पहुंचाना किसानों के लिए बहुत ज्यादा महंगा पड़ रहा था, क्योंकि पहले ही जो फसल है वो बेमौसम बारिश की वजह से बर्बाद हो चुकी है, दाना उसमें है नहीं, तो ऐसे में किसानों ने इस फसल को जलाना ही उचित समझा।
सोयाबीन की फसल इस कारण जलाई जा रही है कि मौसम की मार की वजह से अतिवृष्टि के कारण इसमें अफलन की स्थिति पैदा हो गई थी। पौधा तो बहुत अच्छा बना था, पौधे को अच्छे देख के मैंने कटवा भी लिए, पर निकालने की नौबत आई तो सोचा कि ये तो थ्रेसर वाले को भी ज़्यादा पैसे देना पड़ेंगे, इसलिए मजबूरन मुझे इसे जलाना पड़ा।
वहीं सागर में किसानों को खाद का संकट है। खाद वितरण केंद्रों पर किसानों का डेरा है। किसानों को नकली खाद यहां बेचा जा रहा है। एक किसान ने कृषि विभाग में शिकायत की। खेत में पड़ताल करने पहुंचे कृषि अधिकारी। कृषि अधिकारी ने खेत में नकली खाद पाया है। तस्वीरें आप देख लीजिए। बैतूल जिले के कृषि उपज मंडी बडोरा में मंडी प्रबंधन की बड़ी लापरवाही सामने आई है। किसानों को मंडी के अंदर नहीं जाने दिया गया, गेट पर ताला जड़ दिया गया, जिसके बाद किसानों ने जमकर हंगामा किया। सूचना मिलते ही कलेक्टर मौके पर पहुंचे और मंडी प्रबंधन को जमकर फटकार लगाई। किसानों को मंडी के अंदर दाखिल कराया। वहीं कलेक्टर ने मंडी सचिव को फोन किया, लेकिन सचिव ने फोन रिसीव तक नहीं किया, जिसके बाद कलेक्टर भड़क गए और अब जांच के लिए एसडीएम को निर्देश दिए हैं। बता दें कि इन दिनों मंडी में सोयाबीन और मक्का, मक्का की बम्पर आवक है और ऐसे में मंडी में उचित व्यवस्था नहीं की गई है, जिसकी वजह से किसानों को काफी परेशानी झेलनी पड़ रही है।
किसानों की लगभग सौ डेढ़ सौ गाड़ियाँ बाहर थी। उस पर किसानों ने सेक्रेटरी से मंडी में उनकी एंट्री मांगी थी, तो सेक्रेटरी कहीं गई हुई थी, तो उस पर प्रॉपर ध्यान नहीं दे पाई थी। इसके अलावा किसानों ने कुछ आरोप प्रत्यारोप भी लगाए थे, तो मौके पर हम लोग आए थे। सारे किसानों के ट्रैक्टर्स उनकी गाड़ियों को अंदर किया है और सेक्रेटरी भी अभी आई हैं, इसकी जांच कराएंगे और अगर सेक्रेटरी दोषी होगी तो उसको निलंबित कराने की कार्रवाई।
तो बैतूल से खबर है, जहाँ मंडी प्रबंधन ने गेट पर ताला जड़ दिया, जिसकी वजह से किसानों को काफी परेशानी का सामना करना पड़ा। और यहाँ तक कि जब कलेक्टर मौके पर पहुँचे तो मंडी प्रबंधन को फटकार लगाई ही, और साथ ही जब कलेक्टर ने मंडी सचिव को फोन किया तो सचिव ने फोन तक रिसीव नहीं किया। इसके बाद कलेक्टर और भड़क गए और उन्होंने जाँच के लिए एसडीएम को निर्देशित कर दिया है। आपको यह भी बता दें कि इन दिनों मंडी में सोयाबीन और मक्का की बम्पर आवक है और ऐसे में मंडी में कोई भी उचित व्यवस्था नहीं की गई है और किसानों को परेशान करने के लिए मंडी प्रबंधन की तरफ से यहां ताला और लगा दिया गया, जिसकी वजह से किसानों ने यहां पर हंगामा किया है। उसी दौरान की ये तस्वीरें आपके सामने हैं, क्योंकि किसान यहां पर अपनी सोयाबीन और मक्का की फसल लेकर पहुँचे थे, मंडी प्रबंधन ने ताला जड़ दिया तो वहाँ सड़क पर ही उन्होंने अपने वाहन खड़े कर दिए, जिसकी वजह से जाम भी लग गया। हमारे सहयोगी खरगोन से राकेश जायसवाल जुड़ गए हैं और सागर से हमारे साथ महेंद्र दुबे जुड़ गए हैं। राकेश, मैं पहले आपके पास आना चाहूँगी। किसानों की परेशानी की तस्वीरें हम देख रहे हैं, ऐसे में सबसे बड़ा सवाल ये बन गया है कि किसानों के लिए ये खुशियों वाली दिवाली आखिर कैसे मनेगी?
जी बिल्कुल, जिस प्रकार से किसानों की फसलें खराब हुई है उससे ये लगता है कि ये जो दिवाली है उनके लिए फीकी रहेगी। हमारे खरगोन में ही स्थिति को देखी जाए तो जो है भारी बारिश के कारण जो है किसान की सोयाबीन की फसल पूरी तरह से बर्बाद हो गई है। उसके जो फसल ये पौधा था वो जरूर बड़ा हुआ, मगर जब वो फ-, उसमें फली लगना थी, उसमें दाना आना था, उस समय लगातार बारिश हुई। इस कारण से न तो उसकी फली ढंग से लग पाई उस पौधे में, न उसमें दाना पनप पाया। और हालात ये रहे हैं कि जब फसल काटने की बारी आई और उसने किसान ने जब, अ, अपनी फसल को फली और इनको देखा तो उसमें दाना नहीं के बराबर था, बहुत कमजोर था और बारीक था, इतना था कि जो फसल को घर लाना चाहिए, मंडी ले जाना है, उसके लिए जो उसे फसल की कटाई करना है, थ्रेसर से निकालना है, घर लाना है, फिर उसको वाहनों से मंडी तक ले जाना है, वो खर्चा इतना अधिक था कि जो उपज है उससे उसको इतना मूल्य नहीं मिलना था। इसी कारण जो है किसान ने जो है किसानों के द्वारा जो है इस फसल को अब खेत में ही जो नष्ट किया जा रहा है, उसे जो है वहीं पर जो है जलाया जा रहा है, कटिंग करके जलाया जा रहा है, खड़ी फसलों को जलाया जा रहा है। तो ये कुल मिलाकर किसानों के लिए बड़ी जो दिवाली है वो काफी फीकी रहेगी, क्योंकि उनको जो अपेक्षाएं थी, जिस प्रकार से बारिश थी, उससे उनको अच्छी उम्मीदें थी, मगर वो कहीं ना कहीं भारी बारिश के कारण जो है उनकी।
बिल्कुल, क्योंकि किसान के लिए तो सबसे बड़ी दिवाली वही है कि अगर उसकी अच्छी फसल हो जाए, लेकिन ऐसा कुछ दिख नहीं रहा है खरगोन में। तो फिलहाल महेंद्र दुबे हमारे सहयोगी सागर से जुड़े हुए हैं। महेंद्र, यहाँ पर तो किसानों को नकली खाद बेची जा रही है, घंटों घंटों किसान लाइन में लग रहे हैं, कूपन मिलने के बाद भी किसानों के हिस्से नकली खाद आ रही है, तो कैसे मनाएँगे दिवाली जब फसल ही नहीं आगे की बो पाएँगे, तो फिर खुशियाँ कहाँ से आएँगी किसानों के घर में?
महेंद्र, हम, महेंद्र भी हमारे सहयोगी हमारे साथ जुड़ेंगे। फिलहाल हमारे साथ रुपेश जुड़े हुए हैं। रुपेश, आपके पास आती हूं मैं, क्योंकि यही सवाल आपसे भी है, क्योंकि किसानों का जो संकट है वो क्या है, खाद को लेकर हो चाहे वो मंडी प्रबंधन को लेकर हो, जो हमने तस्वीरें देखी कि किस तरह से किसानों को परेशान किया गया, मंडी प्रबंधन ने यहां एक तरह से गुंडागर्दी की।
जी बिल्कुल मनु, बैतूल में जो है कृषि उपज मंडी बडोरा में कल बिना सूचना के जो है मेन गेट पर ताला जड़ दिया गया प्रबंधन द्वारा और इसकी जानकारी किसानों को नहीं दी गई और किसान अपनी उपज लेकर के मंडी आए थे और लगभग डेढ़ सौ से 200 वाहन जो है मंडी के गेट से ल, ल, लगे हुए थे, जो है जिससे जो है पूरे बडोरा क्षेत्र में लंबा जाम लग गया था। जब किसानों ने कई बार जो है गेट खुलने का अनुरोध किया, मंडी प्रबंधन ने उनकी नहीं सुनी, तो आखिरकार किसानों ने हंगामा किया और हंगामे की जानकारी लगते ही बैतूल कलेक्टर जो है देर रात मंडी पहुंचे और उन्होंने पहले तो मंडी का ताला खुलवाया और जब सेक्रेटरी को फोन किया तो सेक्रेटरी ने जो है कलेक्टर का फोन तक रिसीव नहीं किया, जिससे नाराज होकर कलेक्टर ने जो है एसडीएम को जांच के आदेश दिए और सेक्रेटरी के खिलाफ कार्रवाई के निर्देश भी कलेक्टर ने दिए। लेकिन देखने वाली बात यह है कि किसान लगातार परेशान है। बैतूल जिले में लगातार बारिश हुई है, अभी दो दिनों पहले तक के जो है बारिश हुई है, जिससे किसान पहले ही परेशान है और ऐसे में मंडी प्रबंधन द्वारा इस तरह की हरकत करने से जो किसान को बड़ा परेशानी झेलनी पड़ रही है। वहीं जो है किसान चाह रहा है कि जल्दी से उनकी फसल बिक जाए जिससे वो दिवाली मना पाए, लेकिन जिस तरह से मंडी प्रबंधन अड़ंगे लगा रहा है उससे किसान यहाँ पर परेशान और नाराज जरूर दिखाई दे रहा है बैतूल में। मनु।
बिल्कुल रुपेश, बहुत शुक्रिया आपका तमाम जानकारी के लिए। राकेश, आपका भी शुक्रिया तमाम जानकारी हम तक पहुंचाने के लिए। किसान परेशान है, ऐसे में कैसे मनेगी खुशियों वाली दिवाली, ये एक बड़ा सवाल है। आगे बढ़ते हैं, रायपुर से खबर है जहां SI भर्ती परीक्षा का रिजल्ट जारी कर दिया गया है। करीब सात साल बाद ये रिजल्ट जारी हुआ है। अभ्यर्थियों ने Zee Madhya Pradesh Chhattisgarh का आभार जताया है। दिवाली से पहले SI अभ्यर्थियों को ये बड़ा तोहफा मिला है। 2018 में SI भर्ती की परीक्षा हुई थी। रिजल्ट के लिए अभ्यर्थियों ने प्रदर्शन किया था और वो प्रदर्शन की तस्वीरें भी Zee Madhya Pradesh Chhattisgarh ने लगातार दिखाई थी कि किस तरह से दूर दूर से अभ्यर्थी पहुंचते थे रायपुर में और यहां पर प्रदर्शन किया जाता था। कई बार गृहमंत्री विजय शर्मा के आवास का घेराव भी किया गया था, बातचीत भी कई दौर की हुई, लेकिन उसके बाद जाकर अब ये रिजल्ट जारी हुआ है। तो दिवाली से पहले बहुत बड़ा तोहफा ये अभ्यर्थियों के लिए है और एक तरह से खुशियों की लहर सभी अभ्यर्थियों में दौड़ गई है और सभी अभ्यर्थियों ने Zee Madhya Pradesh Chhattisgarh का विशेष तौर पर आभार जताया है, क्योंकि हम आवाज बने हैं इन अभ्यर्थियों की, क्योंकि हमने लगातार इस खबर को प्रमुखता से दिखाया है, क्योंकि इस मामले में हाईकोर्ट का आदेश तक आ गया था कि आपको 15 दिन के अंदर अंदर रिजल्ट जारी करना होगा। इससे पहले भी कई बार हाईकोर्ट ने आदेश दिया था, लेकिन उस पर अमल नहीं किया गया था। लेकिन इस बार हाईकोर्ट के आदेश के बाद अब ये फैसला ले लिया गया है और SI भर्ती परीक्षा का रिजल्ट जारी कर दिया गया है। 2018 में ये भर्ती परीक्षा हुई थी, लेकिन तब से अब तक इसका रिजल्ट जारी नहीं हुआ था। अब सात साल बाद जाकर इसका रिजल्ट जारी हुआ है और इसमें एक, कहीं ना कहीं एक महत्वपूर्ण भूमिका आपके अपने चैनल Zee Madhya Pradesh Chhattisgarh की भी है, क्योंकि इस मुद्दे को लगातार हमने प्रमुखता से उठाया था। लगातार जो अभ्यर्थियों का संघर्ष था सड़कों पर, वो हमने दिखाया था। इन अभ्यर्थियों की आवाज बना था Zee Madhya Pradesh Chhattisgarh और उसका असर भी देखने को मिला है। SI भर्ती परीक्षा का रिजल्ट जारी कर दिया गया है। सात साल बाद ये रिजल्ट जारी हुआ है। ये रिजल्ट की ही तस्वीर है जो इस वक्त हम आपको टीवी स्क्रीन पर दिखा रहे हैं। और कई अभ्यर्थियों ने एक्सक्लूसिव बातचीत की है Zee Madhya Pradesh Chhattisgarh से और विशेष तौर पर आभार जताया है Zee Madhya Pradesh Chhattisgarh का, क्योंकि हम भी लगातार उनके जो अभ्यर्थियों का संघर्ष है उसमें Zee Madhya Pradesh Chhattisgarh उनके साथ खड़ा था। लगातार इस खबर को हमने प्रमुखता से दिखाया था, लेकिन अब दिवाली से पहले एक बड़ा तोहफा यहां अभ्यर्थियों को मिला है। 2018 में जो रिजल्ट आ जाना चाहिए था वो अब 2024 में आ गया है, लेकिन इसके पीछे एक लंबा संघर्ष अभ्यर्थियों ने किया है। लेकिन अब ये जो संघर्ष था ये रंग लाया है, जो मेहनत है वो रंग लाई है और अभ्यर्थियों का रिजल्ट जारी कर दिया गया है। और आगे का जो प्रोसेस होगा वो भी हम आपको पूरी तरीके से बताएंगे कि कब इनकी ज्वाइनिंग होगी, आगे क्या प्रक्रिया रहने वाली है। लेकिन फिलहाल ये बड़ी खबर, दिवाली से पहले एक बड़ा तोहफा अभ्यर्थियों को यहां मिल गया है। तो ये बड़ी खबर अपने दर्शकों को हम बता रहे हैं रायपुर से, जहां SI भर्ती परीक्षा का रिजल्ट सात साल बाद जारी कर दिया गया है और अब अभ्यर्थियों में काफी खुशी देखी जा रही है, क्योंकि इसके लिए उन्होंने एक लंबा संघर्ष किया है और अब जाकर ये संघर्ष रंग ला रहा है। SI भर्ती परीक्षा का रिजल्ट जारी कर दिया गया है।
लगभग 900 के आसपास अभ्यर्थी हैं जिनका फाइनल रिजल्ट आ गया है और जो रिजल्ट है वो भी हम आपको टीवी स्क्रीन पर दिखा रहे हैं। तो दिवाली से पहले ये गुड न्यूज मिल गई है, SI भर्ती परीक्षा का रिजल्ट जारी कर दिया गया है और एक लंबा संघर्ष अभ्यर्थियों ने इसके लिए किया है। हमारे सहयोगी सत्यप्रकाश ज्यादा जानकारी के साथ जुड़ गए हैं। सत्यप्रकाश, ये वाकई उन अभ्यर्थियों के लिए बहुत ज्यादा इमोशनल मोमेंट है क्योंकि उनका संघर्ष आपने बहुत करीब से देखा है। सात साल हो गए उन्हें सड़कों पर इसके लिए संघर्ष करते हुए, अब दिवाली से पहले ही सही बहुत बड़ा तोहफा।
बिल्कुल, देखिए 2018 में इसका विज्ञापन निकला था और उसके बाद से ही ये लगातार इस बात के लिए प्रतीक्षारत थे जब परीक्षाओं की पूरी प्रक्रिया पूरी हो चुकी थी कि कब उनका रिजल्ट आएगा। पिछली सरकार के दौरान भी लगातार उन्होंने धरना प्रदर्शन किए, लगातार अपनी मांगों को बुलंद किया, लेकिन रिजल्ट जारी नहीं हो पाया। मामला कोर्ट भी गया हुआ था और कोर्ट से जब क्लियर हुआ, जब कोर्ट से उनके पक्ष में आ, फैसला आया, उसके बाद वो लगातार इस बात को लेकर अभी इस सरकार पे दबाव बना रहे थे, लगातार इस बात की मांग कर रहे थे कि अब तब जबकि सब कुछ स्थिति साफ है तो उनका रिजल्ट जारी होना चाहिए। पिछले दिनों में वो गृह मंत्री के बंगले भी पहुंचे थे, रात्रि विश्राम भी वहीं पे उन्होंने किया था और ये आश्वासन भी मिला था कि जल्द ही और दिवाली से पहले नतीजे जारी कर दिए जाएंगे और नतीजे अब जारी कर दिए गए हैं। 975 कुल पदों के में नौ सौ उनसठ पदों के लिए नतीजे जारी किए गए हैं और ख़ासतौर पे अगर हम कहें तो नौ सौ उनसठ पदों पे जो नतीजे जारी किए गए हैं उसमें कई सारे ऐसे पद हैं जो आ, जिन पदों पे नतीजे जारी किए गए हैं। जैसे देखिए पाँच सौ सत्तावन जो उपनिरीक्षक के 577 रिक्त पद पे 577 के नतीजे जारी कर दिए गए हैं। इसके अलावा विशेष शाखा के उनहत्तर उपनिरीक्षक के पद पे उनहत्तर के रिजल्ट जारी कर दिए गए।
जी
ऐसे लगभग अगर हम कहें तो 975 पदों के विरुद्ध नौ सौ उनसठ पदों में रिजल्ट जारी कर दिए गए हैं। तो इससे समझिए कि लगभग सभी रिजल्ट जारी हो गए हैं और एक बड़ी खुशखबरी SI के अभ्यर्थियों के लिए दिवाली से पहले मिल चुकी है।
हाँ बिल्कुल, बहुत शुक्रिया आपका सत्य तमाम जानकारी के लिए। और अपने दर्शकों को बता दें कि इस भर्ती के लिए पिछले साल अगस्त और सितंबर में इंटरव्यू हुए थे और तब से ही ये अभ्यर्थी अपने रिजल्ट का इंतजार कर रहे थे। आगे बढ़ते एक और काम की खबर है। त्योहारी सीजन में अलर्ट खाद्य सुरक्षा विभाग, आईएसबीटी पर बसों में खाद्य सुरक्षा विभाग की छापेमारी देखने को मिली है। विभाग की टीम ने यहां पर 16 क्विंटल मावा जब्त किया है। मिलावट की आशंका के चलते मावा जब्त किया गया है। दुकानों पर भी जांच में जुटी है खाद्य सुरक्षा की टीम। तो ये तस्वीरें भी हम आपको दिखा रहे हैं। त्योहारी सीजन में खाद्य सुरक्षा विभाग पूरी तरह से अलर्ट है और खाद्य सुरक्षा विभाग की कोशिश यही है कि कोई भी मिलावटी सामान, कोई भी मिलावटी चीज लोगों तक ना पहुंच पाए, उससे पहले ही उसको जब्त कर लिया जाए। हमारे सहयोगी अनिल नागर हमारे साथ जुड़ गए हैं। अनिल, ये 16 क्विंटल के आसपास मावा जब्त किया गया है, ये खेप कहां पर जाने वाली थी और ये सीधा सीधा लोगों की जान से खिलवाड़ होता अगर ये डिलीवर हो जाती वहां तक तो।
देखिए, हम बार बार ये सवाल खड़ा कर रहे हैं कि आखिर ग्वालियर भिंड मुरैना में इतनी बड़ी पैम, बड़े पैमाने पर मावा कहां से बन रहा है? क्यों ग्वालियर भिंड मुरैना का खाद्य विभाग कार्रवाई नहीं कर पा रहा या वहां तक नहीं पहुंच पा रहा जहां पर ये मावे का उत्पाद हो रहा है? देखिए, हमने कई बार ये सवाल खड़े किए और लगातार जैसे कि ये दीपावली का त्यौहार है और ऐसे में मिलावटखोर सक्रिय हो जाते हैं और ये जो है भिंड मुरैना और ग्वालियर से है मध्य प्रदेश के अलग-अलग जिलों में जो है बड़े पैमाने पर नकली मावे की खपत करते हैं। और यही कारण है, देखिए आज भी हमने देखा कि राजधानी भोपाल में ग्वालियर से एक बस आई और उस बस में 16 कुंटल मावा जो है आया और फिलहाल ये तो अभी जांच के लिए सैंपल जो है खाद्य विभाग ने भेजे हैं। 16 कुंटल मावा जो है राजधानी भोपाल के आईएसबीटी बस स्टैंड से ये मावा जब्त किया। ये मावा भी ग्वालियर से आ रहा था। देखिए, अब बड़ा सवाल वापस से वही खड़ा हो रहा कि आखिर ग्वालियर में कौन है जो इतने बड़े पैमाने पर मावे की उत्पाद कर रहा है और मध्य प्रदेश के अलग-अलग जिलों में जो है इन नकली मावों की खपत कर रहा है।
बिल्कुल
तो देखिए, भोपाल में भी बड़े पैमाने पर जो है नकली मावे की खपत हो रही है और उसकी आवक जो है कहीं ना कहीं ग्वालियर भिंड मुरैना से हो रही है।
बिल्कुल, और इस जरूरी है इसकी जड़ तक पहुंचना।
हालांकि खाद्य विभाग अलर्ट है।
तो खाद्य सुरक्षा विभाग अगर जड़ तक पहुंचेगा तो उसको ज्यादा बड़ी कामयाबी माना जाएगा। बहुत शुक्रिया अनिल इस खबर पर जानकारी के लिए। अब बने रहेगा हमारे साथ। फेमिना मिस इंडिया बनने के बाद निकिता पोरवाल बाबा महाकाल का आशीर्वाद लेने उज्जैन पहुंची, जहां निकिता पोरवाल ने ताज पहनकर बाबा महाकाल के दर्शन किए, जिसको लेकर पुजारी महेश शर्मा ने आपत्ति जताई। पुजारी ने कहा कि बाबा महाकाल अवंतिका के राजा माने जाते हैं, ऐसे में किसी को भी उनके सामने पगड़ी, टोपी या ताज पहनने की अनुमति नहीं है। बाबा महाकाल के सामने ताज पहनना मंदिर की मर्यादा का उल्लंघन।
भगवान महाकाल अवंतिका के राजा है, तो राजा के सामने कोई भी व्यक्ति न तो पगड़ी बांधकर, न सर पे कपड़ा बांधकर, ये महाकाल साहब महाराज की, राजा धीराज की मर्यादा। उस ताज का भगवान महाकाल के समक्ष पहन के जाना कम से कम थोड़ी सी मर्यादा के अनुकूल नहीं है। वो वहां जाकर वो ताज हाथों में ले जाके भगवान महाकाल की यदि शरण में रख के और उनसे प्रार्थना करती तो उससे उसका मान भी बढ़ता, सम्मान।
हमारे सहयोगी अनिल नागर हमारे साथ जुड़े हुए हैं। अनिल, जिस वक्त निकिता वहां पहुंची वो ताज पहनकर पहुंची थी, तस्वीरों में दिख रहा है, ऐसे ही उन्होंने पूजा अर्चना भी की, तो उस वक्त आपत्ति क्यों नहीं जताई गई किसी की भी तरफ से, क्यों ताज नहीं उतरवाया गया?
देखिए, निकिता पोरवाल मिस इंडिया बनने के बाद कल पहली बार उज्जैन अपने घर पहुंची और वहां पर उनका भव्य स्वागत किया गया। रोड शो भी निकिता पोरवाल ने निकाला और जो है अलग-अलग जगह निकिता पोरवाल का स्वागत किया गया। उसके बाद जो है वो महाकाल के दर्शन करने के लिए महाकाल मंदिर पहुंची और अपने सर पर मिस इंडिया का ताज पहनकर पहुंच गई। लेकिन पुजारी का कहना है कि महाकाल जो है अवंतिका के राजा है और उनके सामने कोई भी सर पर टोपी और ताज पहनकर नहीं जा सकता। लेकिन बड़ा सवाल यह है, जब मिस इंडिया निकिता पोरवाल महाकाल के दर्शन करने पहुंची थी और पूजा कर रही थी, तब निकिता पोरवाल को क्यों नहीं ये बात समझाई गई? देखिए, वहां पर कई पुजारी उस दौरान मौजूद थे और वो उन्होंने जो है निकिता ता, ता, निकिता पोरवाल का ताज जो है सर से नहीं हटवाया और वो खुद पूजा करवा रहे थे। लेकिन आज जो है महाकाल मंदिर के पुजारी इस बात का विरोध उन्होंने किया है कि महाकाल के सामने कोई भी ताज पहनकर नहीं जा सकता और जो है इस बात का उल्लंघन मिस इंडिया निकिता पोरवाल ने किया है और उन्हें ताज पहनकर नहीं जाना चाहिए था। लेकिन देखिए ये विरोध जो है आज देखा गया, लेकिन कल जो है।
बिल्कुल, क्योंकि तस्वीरों में तो दिख रहा है कि जब निकिता वहां गई हैं तो उनको सम्मानित भी किया गया है, पुजारियों ने पूजा भी करवाई है, लेकिन किसी ने नहीं टोका। जब वो वहां से चली गई तो अब मीडिया के सामने आकर इसको लेकर आपत्ति जताई जा रही है। इस पर निकिता क्या कहेंगी या और क्या रिएक्शन इस पर आएंगे, इस पर रहेगी हमारी नजर। फिलहाल बहुत शुक्रिया अनिल आपका तमाम जानकारी के लिए। दमोह से बड़ी खबर है, जहां महिलाओं ने जमकर बवाल काटा है। बीच चौराहे पर महिलाओं का हंगामा देखने को मिला है। महिलाओं की आपस में हाथापाई भी हुई है। बीच बचाव के बाद मामला शांत हुआ है। मारपीट की घटना सीसीटीवी में भी रिकॉर्ड हुई है। दुकान लगाने की जगह को लेकर यह विवाद हुआ था। तस्वीर आपके सामने। काफी देर तक ये मामला चलता रहा और उसके बाद जाकर बड़ी मुश्किल से शांत हुआ है। दमोह में ये महिलाओं के बीच में ये देखिए, आपस में आप देख सकते हैं झूमा झटकी हुई है काफी देर तक। बीच चौराहे पर महिलाओं का ये हंगामा देखने को मिला है और ये सारा जो विवाद हुआ है ये हुआ है दुकान लगाने को लेकर। आपने देखा है कि रोड साइड जो दुकानें लगाते हैं और अमूमन त्योहार से पहले ऐसी तस्वीरें ज्यादा सामने आती हैं। इसी के साथ इस बुलेटिन में इतना ही। आप देखते रहिए Zee Madhya Pradesh Chhattisgarh.